देखो अब लोग के बहुत सारे questions इस तरह से आते हैं कि क्या आपका model paper होने वाला है? 2020 में नई सिच्छा नीती आई थी, COVID की वज़ास्ते वो चीजे थोड़ा सा post-point गुआ था तो इस टाइम पर नई सिच्छा नीती के अनुसार क्या चीजे जेंजिश होने वाले, कैसा आपका model paper आने वाला है? तो हमने कई सारे subjects के आपकी model paper तैयार किया है, आपकी sociology का, आपकी geography का, आपकी प्राचीन तिहास का, हर subject का लगम के लिए वह हम complete करवा रहे हैं, एक एक topic हम आपका पूरा model paper जो है, उसको solve करके भी बता रहे हैं, कि अगर इस तरह से question आया, तो आप कैसे लिखोगे, पूरा detail अध्यन करवा रहे हैं, तो आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं, कि model paper कैसा आने वाल हैं, कई सारे universities में आपको पता है, यह already paper हो चुके हैं, तो जिससे की combined idea लग चुका है, कि किस तरह से paper actually होने वाला है, तो चलिए, मैं आपको कुछ papers दिखा रहा हूं, सारी model papers के किस तरह से आने वाला है, जिसकी हिसाब से आपनी तयारी करोगे, तो वो चीज आपके लिए क काफी beneficial होने वाला है, जिस तरह से question paper आपसे पूछा जाएगा, exact same, वो ऐसे model paper आपको मिल जाए, 23-24 आप set, held कर लो, वेकि बहुत सारे आप देखो कि maximum questions होते हैं, वो repeated होते हैं, जिसमें जो मैंने question बताया हूं, तो चलिए, आपको paper दिखाता हूं, switch तो इस तरीखे से आपका model paper होने वाला है, आपके सामने ये दिख रहा है, B.A. first year sociology, इसका प्रतम समेश्टर और नई सिच्छा नीती के अनुसार किस तरह से model paper होगा, तो जो आपका नया सिच्छा नीती आये हुआ है, इसके अनुसार, आप किसी वी university से परड़ रहे हो, इसमें यही सारी चीज़े सामने आई हुई है, कि आपका जो paper है, वो तीन खंडों में बटा हुआ है, खंड़का, खंडखा और खंडगा, इसमें जो आपका खंड़का है, इसमें आपको नोट रहेगा कि सभी questions आपको करने होंगे, एक question का answer पचास word में लिखना होगा, य दस के दस आपके लिए compulsory है, इन में से आप कोई भी छोड़ नहीं सकते हैं, यानि कि ये दस के दस question आपको करने होंगे, तो खंड़का आपका इस type से होने वाला है, अब आगे बात करते हैं, कि आपका खंडखा कैसा होने वाला है, इस यहां रहा आपके सामने खंडखा, यह, I hope दिख रहा होगा, तो खंडखा में आपका क्या है, खंडखा में आपको 5 questions करने होंगे, और उसमें आपका 200 words में 1 question का answer देना होगा, 5 questions हल करने हैं, 200 words में question करना होगा, and total आपको इसमें मिल जाएंगे 8 questions, आप देख सकते हैं, इस तरीके से आपको sociology में, या मतलब जो कोई 5 ऐसे questions, जिनमें आपके पकड़ हो, चो question आपको अच्छे समझ में आ रहा हो, उनमें से कोई 5 questions आपको 200 words में लिखना है, तो यह है आपका खंड़ नंबर खा, तो दो पार्ट यह होगे, अब आओ आगे बढ़ते हैं, तीसरा पार्ट आपको दिखाते हैं, इस तरीके के बढ़ते हैं, आपको इसमें दिया जाएगा total 5 questions, यहाँ दिकरा है आपको, इसी तरीके से आपके question paper में भी 5 questions होगे, तो total 5 questions है, जिनमें से 2 questions आपको जो भी easy लग रहा हो, जिसमें भी आपकी समझ हो, जितने में भी आपकी पकड़ हो, उस question को आप हल कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप देख लिए से कि यह चीजें हैं, ऐसे ही आपको question paper आएगा और यही से समाप्त हो जाएगा paper, तो इस तरीके से आपका खंडगा, खंडखा, खंडगा, इस तरीके से 3 parts में आने वाला है, मैं questions करूँगा कि वीडियो के अंत में मैं यहाँ पर आपके लिए papers भी लगा दूँ जिससे कि आपको बता चल सके कि इस एर जो paper हुया है, वो कैसा हुआ है, तो paper में मैं लगा दूँगा last में, तो वीडियो के फसंद आया हो, तो लाइक ज़रूर किजी, अपने दोस्तों में share करो ताकि उनको भी इस से पता चल सके कि paper pattern क्या होने वाला है, model paper क्या है, सारा कुछ उनको clear हो सके, जिससे कि वो exam में अच्छा perform कर सके, exam की तयारी कर सके, और यह जितने भी topics हैं, यह पूरा-पूरा paper मैंने आपको solve करके दिखाया होगा कि कैसे आपको करना है, तो चैनल पर विजिट करके एक बार देखो, एक एक question लगबगी आदे गट करना है, सारा कुछ, ओके, तो go and visit that also, ओके, मिलते हैं आप से के लिए वीडियो में, तब तक के लिए, जय हिन, जय बारत, थैंक यू, बाबाय,